कर दिया भाई, चेंज कर दिया इन्होंने, इन्होंने नाम चेंज कर दिया बड़े। उन्होंने अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप में से उन्होंने यूनिवर्सल हटा दिया, और मैं ये सोच रहा हूँ यूनिवर्सल हटा दिया, इस चैंपियनशिप का नाम ये भी था क्या? क्योंकि हम तो बस ये बोलते थे अरे वो वाली चैंपियनशिप जो रोमन वाली है, हमें तो लगा था इस चैंपियनशिप का नाम है Roman wali championship, हमें तो उसी से याद था। अब वो रख दोगे ना वो भी बेटर है मुझे तो लग रहा है एट this point. But हाँ अनडिस्प्यूटेड wwe championship हम्म आ रहे धीरे धीरे लाइन पे आ रहे, थोड़ा टाइम, बस थोड़ा टाइम और दे दो, ये अनडिस्प्यूटेड भी हटा देंगे, फिर ये बन जाएगी वही हमारी पुरानी ओरिजिनल wwe championship, और उधर हो जाएगी वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप। मुझे समझ में नहीं आ रहा अनडिस्प्यूटेड हटाने में ही नहीं इतनी क्या आफत आ रही है। अभी Cody Rhodes जीता है ना और वो अनडिस्प्यूटेड के लिए लड़ रहा था, तो मुझे लग रहा है इसीलिए थोड़ा you know रखेंगे, जैसी कोडी के बाद कोई और चैंपियन बनेगा तुरंत हटा देंगे चुपके से, पता भी नहीं चलेगा किसी को। रात में तभी तो न्यूज़ आई है ताकि सुबह तक ज़्यादातर लोग पता ही ना चले। तो yes, जो मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं 3dxchetan and welcome to the day 11 of Cody Rhodes को नहीं पता बेल्ट कैसे पकड़ते हैं, Cody Rhodes के ऊपर फैंस टर्न कर रहे हैं, Cody Rhodes का टाइटल रन boring है, Cody Rhodes की प्रोमो सारे सेम है। एक हफ्ता यार, एक हफ्ते के बाद ये हाल है। बस सही में यार वीडियो बनाने का मन ही नहीं कर रहा, because all I see is कि roman reigns को क्या हो गया, roman reigns का क्या होगा, कहीं roman reigns कुछ कर तो नहीं लेगा। अबे roman reigns मूवी बना रहा है बैठ के, तुम रोते रहो भाई, तुम रोते रहो। Roman Reigns ये देखो भाई, ये क्या पोस्टर है, Roman Reigns फुल मजे में भाई, इतना अच्छा सूट पहन के मूवी बना रहा है। I think कोई हाइस्ट कॉमेडी मूवी है, मेरे को उतना नहीं पता, बट ये स्टोरी है स्नैपचैट से आई है and it is legit. Roman Reigns is in Hollywood now and that is sad actually. भाई देखा जाए तो यार सैड बात है, बट मेरे को लगता है ये ऑब्वियसली ये थोड़े टाइम के लिए ही है। Roman Reigns is definitely coming back और Roman Reigns ने Hollywood अपना ये जो वेंचर शुरू कर दिया है। अब इससे मेरे को ये भी पता चल रहा है कि जो Roman Reigns का अगला रन होगा ना, मे बी वो ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला। मे बी जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था Roman Reigns से कि नेक्स्ट टेन ईयर्स और आप डोमिनेट कर सकते हो, वो नहीं करने वाले। He is just going for the easy money and that's okay, that's his personal choice, फिर हम उस पर क्या कर सकते हैं। But man he is looking good भाई, मेरे को पता है ये ये बंदा ना हो सकता है Hollywood में क्या पता क्या पता रॉक और John Cena से ज़्यादा चल जाए, you never know. Anyways हाँ, Cody Rhodes की बात कर रहे थे ना, टाइटल होल्ड करने पे लोग बोले जा रहे थे कि यार Cody Rhodes का टाइटल होल्ड करने का तरीका बड़ा वो है। तो जो Cody Rhodes ने इस तरीके से टाइटल पकड़ी हुई थी ना, मेरे को तो उससे कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी। वो जब यहाँ पे कंधे पे रख रहा था ना, तब मेरे को लग रहा था कि यार कंधे छोटे हैं क्या, मेरे को उससे प्रॉब्लम थी कि टाइटल जो है थोड़ी बड़ी लग रही थी मेरे को। इस होल्डिंग पैटर्न से तो ऐसा उतना कुछ प्रॉब्लम नहीं था। तो फिर बाद में इस बंदे का ट्वीट काफ़ी वायरल हुआ जब उसने दिखाया कि देखो रिक फ्लेयर भी तो ऐसे ही पकड़ता था। And it's not Ric Flair, is not just Ric Flair, बल्कि काफ़ी सुपर भाई कोडी के पापा डस्टी रोड्स ने खुद ने ऐसी टाइटल होल्ड करी है। उस टाइम पे तो एन या फिर डब्ल्यू सी डब्ल्यू में यूजुअली लोग ऐसे ही चैंपियनशिप होल्ड करते थे। और अगर मैं गलत नहीं तो काफ़ी ऐसे सुपरस्टार, मेजर सुपरस्टार जैसे कि ट्रिपल एच हो गए या फिर रॉक हो गए, इन्होंने भी इस तरीके से टाइटल होल्ड करी है। तो Cody Rhodes को ये हेट इसीलिए मिलेगी because internet जो है बहुत ईजिली एक्सेसिबल हो चुका है और ओपिनियन देने पर जो है जूते नहीं पड़ते, क्योंकि जब ये दोनों चीज़ होने लग जाएंगी ना तो फिर थोड़ा शांत शांत लोग होंगे, फिर जो है ओपिनियन थोड़ा सही से देने लगेंगे, because कुछ भी बोलना इज जस्ट स्टूपिडिटी। भैया रॉक, भाई रॉक को तो मिस कर रहे हैं भाई, हर कोई मिस कर रहा है। रॉक ने भाई लिटरली रोड टू रेसलमेनिया में चार चांद लगा दिए थे। हमें क्या पता था कि ये बंदा जिसको लोग इतना हेट कर रहे हैं वो बंदा जब चला जाएगा तो फिर इतना मिस करने वाले हैं। मैन the rock की कमी ऑब्वियसली खल रही है और ये, ये बेस्ट है, पता है क्यों? क्योंकि जितना ये वॉइड क्रिएट होगा ना तो फिर जब the rock का रिटर्न होगा एंड हो सकता है कि roman reigns का भी साथ में हो, तो फिर वो एक अलग जो एक्साइटमेंट होने वाली है ना वो नेक्स्ट लेवल पे होने वाली है। ज़रूरी भी था मेरे को लगता है ये ब्रेक, बट ये ब्रेक कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा बड़े गलत टाइम पे आया है, because rock भी ब्रेक पे, roman reigns भी ब्रेक पे, seth rollins भी ब्रेक पे, gunther भी मेरे को दिखाई नहीं दिया। तो चार आपके ऐसे मेजर स्टार्स एक साथ ब्रेक पे जाना, do you think like that's what we wanted? या फिर एस wwe आपको लगता है कि आप Cody Rhodes के कंधों पर ही सिर्फ ये सब छोड़ सक, लाइक जिसको ये चारों मिलके चला रहे थे with Cody Rhodes and Drew McIntyre and CM Punk, उसमें सिर्फ आप अब इन, इन सबको इजीली ऐसे जाने दोगे? seth rollins का समझ में आता है, he was injured. Roman Reigns का तो ठीक है, समझ आता है, सैड है वो, बट एट this point मेरे को लगता है कि ये जो सारे इतने सारे सुपरस्टार एक साथ गायब हुए हैं ना, ये हो सकता है कि अगले दो पेपर व्यू में, और वो दिख भी रहा है, वो दिख भी रहा है, Damian Priest versus Jey Uso, Cody Rhodes versus AJ Styles. अब इससे दो चीजें होंगी, या तो बोरिंग हो जाएगा प्रोडक्ट दोबारा से दो तीन महीने के लिए, या फिर नए स्टार्स बिल्ड हो जाएंगे अच्छे से। डोमिनिक डाइजकोविक का अपेरेंटली wwe के मेन रोस्टर में दोबारा से हो सकता है रिटर्न, क्योंकि उनका, उन्होंने अपेरेंटली अपना लास्ट मैच लड़ा आज एनएक्सटी के अंदर, एंड होपफुली, होपफुली अब उनका जो वो पहले वाला था ना रेट्रीब्यूशन के अंदर, ऑब्वियसली अब वो तो दोबारा से नहीं होने वाला, बट अब जो भी होगा ना वो प्लीज़ अच्छा होना चाहिए, because भाई डोमिनिक डाइजोकोविक का अच्छा है, ट्विटर गेम भी अच्छा है उसका, उसका इन रिंग गेम भी अच्छा है, उसका माइक गेम I think उतना अच्छा नहीं बट ठीक है, मतलब काम चलाने लायक है। अगर इस बंदे को कैरेक्टर अच्छा दे दिया जाए ना, ये मेरे हिसाब से कैरियन क्रॉस से ज़्यादा लोग इसको सीरियसली ले सकते हैं, that is my guess. बाकी, बाकी तो जब ये आएगा तभी देखनी, देखा जाएगा। ट्रिपल एच से मेरे को एटलीस्ट इतना तो भरोसा है कि आते ही वो कैंटीन की प्लेट तो इसके मुंह पे नहीं बांधने वाला, जैसे कि रेट्रीब्यूशन के टाइम पे हुआ था, इतना तो मुझे भरोसा है ट्रिपल एच पे। Undertaker का पोस्ट डाला नाइंटीज़ wwe ने कि Undertaker is the only wrestler to hold Winged Eagle championship, Attitude Era championship, Undisputed championship and Big Gold championship belts. And that is insane because सबसे पहली बात तो हम जब Undertaker को इमेजिन करते हैं ना, हम Undertaker की चैंपियनशिप को कभी भी इमेजिन नहीं करते। Undertaker was never known for championship. Undertaker को आप कभी भी ये नहीं सोचते थे कि यार ये बंदा चैंपियनशिप जीतना चाहिए, क्योंकि ऐसा लगता था कि यार ये बंदा क्या करेगा, क्या चैंपियनशिप लेके, ये बिना चैंपियनशिप के जब ऐसा है तो फिर चैंपियनशिप इसका क्या ही उखाड़ लेगी। तो Undertaker उस लेवल पे पहुंच चुका था कि चैंपियनशिप्स मेरे को लगता उतना मैटर नहीं करती थी, but at the same time Undertaker के पास ऐसा कलेक्शन होना is just incredible. Corey Graves ने यह भी बताया कि लोगन पॉल और Jake Paul साथ में देखने को मिल सकते हैं, यानी कि जिस तरीके से Jake Paul है वैसे ही, सॉरी जिस तरीके से लोगन पॉल है वैसे ही Jake Paul भी एक दिन WWE के अंदर देखने को मिलने वाला है और ये बहुत ईजीली पॉसिबल है। मैं ये सोच रहा हूँ कि लोगन पॉल और Jake Paul भले ही दोनों भाई है पर दोनों की पर्सनैलिटीज बहुत डिफरेंट है और मैं इतना भी कहने को तैयार हूँ, ये मेरी बोल्ड प्रिडिक्शन है कि if Jake Paul comes तो आप एक्सपेक्ट करो कि कुछ केओटिक चीज़ तो होने वाली है। वो केओटिक चीज़ क्या ऑब्वियसली मुझे भी नहीं पता, but I just get this feeling from Jake Paul कि ये बंदा है कांड कर सकता है और ये करेगा, देखना। अगला ओपिनियन टाइप चीज है कि do you think John Cena should win his historic WWE championship for the seventeenth time before retiring? हाँ देखो यार, पता है कैसा हो गया है, एक एक जो चैंपियनशिप होती है ना, ऐसा लगता है ना कि भाई बंदा जब जीत रहा है तो हाँ डिजर्विंग एंड ऑल, बट अब ये जब चैंपियनशिप जीतेगा ना बंदा तो फिर ऐसा होगा कि यार बस वो सेवनटीन्थ टाइटल रिकॉर्ड कराने के लिए किया है, जो कि personally speaking I don't think so it's a good idea, because अगर आप आके सोलो सिकोआ से हार रहे हो and then you want us to believe कि नहीं यार आप चैंपियनशिप भी जीत सकते हो, वर्ल्ड चैंपियनशिप, तो फिर शायद से वो लाइक लॉजिकली देखा जाए तो बुरा है, बट हाँ नॉस्टैल्जिया पॉइंट ऑफ व्यू से John Cena के you know वो जो गीले हो जाते हैं तुरंत फैंस, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है, चलो यार आप खुश रहना जिंदगी भर के, चलो यार 17 टाइम चैंपियनशिप जीत लिए, but I don't think so कि it make sense now unless John Cena comes and proves us कि हाँ भैया वो स्टोरी लाइन दे रहा है अच्छी, मैचेस दे रहा है अच्छे एंड then championship जीत रहा है। अगर आते ही एक राइवलरी के अंदर, मतलब एक पेपर व्यू के अंदर ही चैंपियनशिप जीत ली तो शायद से मेरे लिए अब उतना इंटरेस्टिंग होगा नहीं, because gap बहुत हो चुका है and it's hard for me to believe कि John Cena can win championship. Meanwhile on the other hand if you are telling me कि Randy Orton should win his 17 championship, yes भाई अगर किसी को सिक्सटीन्थ का रिकॉर्ड तोड़ना है ना तो इस समय वो रैंडी ऑर्टन होना चाहिए without a shadow of a doubt, क्योंकि जिस तरीके से वो कंसिस्टेंसी के साथ लड़ रहा है, हॉलीवुड में शिफ्ट नहीं हो रहा है, I think he is the guy जिसका लॉजिकल भी बनाएगा और मज़ा भी आएगा देखने में। एनीवेज ये वाला ओपिनियन तो मैं डेफिनेटली जानना चाहूँगा, क्योंकि अब ये ना 2020 वाला एरा नहीं रहा है, अभी 2024 आ चुका है, चार साल हो चुके हैं। Like do you still want, like do you still think कि John Cena का 17th टाइम टाइटल जीतना ज़्यादा सेंस बनाएगा या फिर रैंडी ऑर्टन का? Please tell me in the comments. और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर कोई नया है तो ये मत सोचना कि अगर आप लिख दो कि अब तो जानता भी है John Cena कौन है, भाई 2017 से वीडियो बना रहा हूँ, you are not the first one जो कि ये कमेंट करने वाला है। तो इफ़ यू थिंक उससे फ़र्क पड़ेगा, you can try. Opinions are always going to be opinions. आपके भी जो ओपिनियन होंगे वो ओपिनियन होंगे, बट आपको कोई जाके बोल नहीं सकता। And just and if you think कि यहाँ पर आकर बोल सकते हो तो डज नॉट मीन कि वो इफेक्ट अफेक्ट भी करने वाले हैं मुझको। Uh, तो या I think Randy Orton now at right now Randy Orton deserves, John Cena needs to prove कि वो 17 टाइम टाइटल जीतने के हकदार है। जस्ट बिकॉज उसने वो 16 चैंपियनशिप जीत रखी है डज नॉट मीन कि 17 जिता देनी चाहिए। क्या भीख मिल रही है क्या इधर, ऐसे ही दे दे क्या जबरदस्ती? No, earn it man, earn it, come on. Comments में लिखना मेरे लाइक रिगार्डिंग दिस, ऑब्वियसली इस पर काफ़ी नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, but that's okay, that's okay. Comments में लिखो फिर भी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ, ट्राइबल चीफ मेरी जान, बट वीडियो सच लगे तो सब्सक्राइब करके मान। और ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा, करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan. 3dxchetan, 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan.